नमस्कार, देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Khabar Box और मैं हूं आपके साथ सुमन। आज के इस बुलेटिन में हम बात करेंगे आतिशी के सीएम बनते ही गरमाई सियासत की, अमित शाह की गरज से हिले पूरे पाकिस्तान की, भारत की क्वाड बैठक से चीन को आए पसीने की, मुंबई में मस्जिद को लेकर छिड़े घमासान की, तिरुपति प्रसाद मामले पर धीरेन्द्र शास्त्री को आए गुस्से की बात करेंगे, फिर रेल को पलटाने की हुई बड़ी साजिश की। और बुलेटिन के अंत में हम जानेंगे क्या सच में हरियाणा में बीजेपी कैंडिडेट पैसे बांटकर चुनाव जीतना चाहते हैं। इसके साथ ही रोजगार समाचार में जानेंगे देश में कौन-कौन सी सरकारी भर्तियां निकली हुई हैं और उनसे जुड़ा हुआ क्या है नया अपडेट। इसके अलावा और भी कई महत्वपूर्ण खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आतिशी ने ली दिल्ली के नौवें मुख्यमंत्री की शपथ, कैबिनेट में चार पुराने मंत्रियों समेत मुकेश अहलावत नया चेहरा भी शामिल। शपथ ग्रहण समारोह में पूर्व सीएम केजरीवाल, सिसोदिया और पंजाब के सीएम भगवंत मान हुए शामिल। जम्मू कश्मीर में फारूक अब्दुल्ला लेकर आए थे आतंकवाद, मेडर की चुनावी रैली में गरजे केंद्रीय मंत्री अमित शाह। कहा कि नब्बे के दशक में यहां के आका पाकिस्तान से डरते थे, लेकिन अब मोदी जी उनकी गोली का जवाब गोले से देते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन की कोठी में बैठेंगे पीएम मोदी समेत क्वाड के चार यार, चीन को काउंटर करने के लिए बनेगा चक्रव्यूह, ड्रैगन की बड़ी मुश्किलें। भाजपा वाले खुद पाकिस्तानी सत्ता में बैठे हैं, फिर भी आतंकवाद पसार रहा है पैर। नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला ने बोला बड़ा हमला, कहा कि जम्मू कश्मीर मुस्लिम बहुल राज्य था, इसलिए बीजेपी ने इसके टुकड़े कर दिए। शिमला पहुंचे राहुल गांधी, सोनिया और प्रियंका पहले से हैं मौजूद। छराबड़ा में बहन के घर रुके, देश की राजनीति पर यहीं से रखेंगे तीखी नजर। पंजाब में रुकी आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने सीएम भगवंत मान पर साधा निशाना, बोले कि दिल्ली में पार्टी की जय जयकार करना छोड़ें, राज्य की स्थिति पर ध्यान दें। आम आदमी पार्टी ने मनोज धनोआ को असम का पार्टी अध्यक्ष बनाया, वहीं पूर्व प्रदेश अध्यक्ष भामेन चौधरी को नेशनल ज्वाइंट सेक्रेटरी की दी जिम्मेदारी। मणिपुर में म्यांमार से 900 कुकी उग्रवादी घुसे, राज्य के सुरक्षा सलाहकार कुलदीप सिंह बोले इन्हें ड्रोन मिसाइल हमले की ट्रेनिंग मिली, इस महीने मैतई गांव में हमले की आशंका। हफ्ते में पांच दिन और आठ घंटे का वर्क कैलेंडर फिक्स होना चाहिए, वर्कलोड से सीए की मौत के बाद बोले शशि थरूर, कहा कि इसके लिए संसद में प्रस्ताव लेकर आऊंगा। BSNL के बढ़ रहे ग्राहक, Jio और एयरटेल को भुगतना पड़ रहा रिचार्ज महंगा करने का खामियाजा। जुलाई में एयरटेल ने 16.9 लाख और Jio ने सात दशमलव अट्ठावन लाख ग्राहक गंवाए। वहीं जुलाई में BSNL ने अपने साथ उनतीस लाख नए ग्राहक जोड़े। रेलवे को बदनाम करने की हो रही कोशिश, सूरत में रेल की पटरियों पर मिली फिश प्लेट और चाबियां, ट्रेन को ट्रैक से उतारने की पचपन दिन में हुई बीस बड़ी साजिश।
राजा ऐसा होना चाहिए जो आलोचना झेल सके, उस पर आत्मचिंतन कर सके। यही लोकतंत्र की सबसे बड़ी परीक्षा, बोले केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी। मुंबई की धारावी बस्ती में बीएमसी की टीम पर हुआ हमला, मस्जिद का अवैध हिस्सा गिराने गई दो गाड़ियों में तोड़फोड़, अब एक्शन पर आठ दिन की रोक। सीआरपीएफ में कांस्टेबल के ग्यारह सौ इकतालीस पदों पर और केनरा बैंक में अप्रेंटिस के तीन हज़ार पदों पर निकली बम्पर वैकेंसी। वहीं पंजाब एंड सिंध बैंक की 213 वैकेंसियों पर आवेदन करने की आज लास्ट डेट। इसके अलावा और भी सरकारी नौकरियों की ताज़ा अपडेट पाने के लिए गूगल में अभी विजिट करें सरकारी जॉब डेट डॉट कॉम वेबसाइट पर। एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह वायु के नए चीफ होंगे विवेक राम चौधरी की जगह 30 सितंबर को संभालेंगे नई ज़िम्मेदारी। बाबा विश्वनाथ का प्रसाद मिला तो दिमाग खटका, याद आए तिरुपति विवाद। पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद बोले कि हर तीर्थ स्थल में ऐसी घटिया मिलावट हो सकती है, प्रसाद पर आ रही खबरें चिंताजनक। झारखंड में आज सुबह आठ बजे से डेढ़ बजे तक मोबाइल इंटरनेट पर रहेगा बैन। जेएसएससी का पेपर लीक रोकने के लिए राज्य सरकार ने लिया बड़ा फैसला। तिरुपति मंदिर के प्रसाद में जानवरों की चर्बी पाए जाने के बाद मचा बवाल। राजस्थान की भजनलाल सरकार ने लिया बड़ा फैसला, सभी बड़े मंदिरों के प्रसाद की जांच के दिए आदेश। इस हफ्ते सोने चांदी में रही तेजी, 10 ग्राम 24 कैरेट सोना एक हजार उनचास रुपए बढ़कर चौहत्तर हजार तिरानवे रुपए पर हुआ। वहीं एक किलो चांदी दो हजार छह सौ सत्रह रुपए महंगी होकर अठासी हजार नौ सौ सत्रह रुपए बिकी। ये तो थी सुर्खियां। अब चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। लेकिन खबरों में आगे बढ़ने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, लेटेस्ट न्यूज और ताजा खबरों के वीडियो और ब्रेकिंग न्यूज सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल को अभी ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में दिया गया है। अब खबरों में सबसे पहले हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर में फारूक अब्दुल्ला पर गरजे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की। जी हां, चुनाव प्रचार के दौरान एक बार फिर अमित शाह का खून गर्म हो गया, जिसके बाद उन्होंने फारूक अब्दुल्ला को अपने लपेटे में ले लिया है और इसके साथ ही पाकिस्तान को भी लताड़ लगाते हुए गोली का जवाब गोले से देने की चेतावनी दी है। तो ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए इस खास रिपोर्ट में। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह बीते दिन जम्मू कश्मीर दौरे पर रहे, जहां उन्होंने मेंढर, पुंछ, थाना मंडी, राजौरी और अखनूर में कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। मेंढर में चुनाव प्रचार के दौरान उन्होंने फारूक अब्दुल्ला को अपना निशाना बनाया और कहा कि नब्बे के दशक में फारूक की मेहरबानी से यहाँ आतंक आया। नब्बे के दशक में यहाँ बहुत गोलेबारी होती थी, क्योंकि यहाँ के आका पाकिस्तान से डरते थे, लेकिन अब पाकिस्तान नरेंद्र मोदी जी से डरता है। इनकी हिम्मत नहीं है गोलेबारी करने की। अगर गोलेबारी की तो मोदी जी गोली का जवाब गोले से देंगे। साथ ही कहा कि ये चुनाव जम्मू कश्मीर में तीन परिवारों का शासन खत्म करने वाला चुनाव है। तीनों परिवारों ने यहाँ जमहूरियत और चुनाव को रोक कर रखा है। उन्होंने पूरे जम्मू कश्मीर में नब्बे के दशक से 2014 तक दहशतगर्दी फैलाई है। अमित शाह ने कहा कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से पाकिस्तान के खिलाफ लड़े गए हर जंग में जम्मू कश्मीर के सैनिकों ने भारत की रक्षा की है। उन्नीस सौ के दशक में जब आतंकवाद आया तो यह मेरी पहाड़ी गुज्जर और बकरवाल भाई ही थे जिन्होंने सीमाओं पर बहादुरी से गोलियों का सामना किया। साथ ही अमित शाह ने एक बार फिर अपनी चुनावी घोषणाओं का बखान किया। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार आते ही हम हर घर में एक महिला को अठारह हजार का चेक देंगे जो सीधा बैंक अकाउंट आएगा। ईद और मुहर्रम के मौके पर दो गैस के सिलेंडर मुफ्त दिए जाएंगे। किसानों को मिल रहे छह हजार रुपए दस हजार में बदलेंगे। कृषि के बिजली बिल में हम पचास प्रतिशत कम करेंगे और पाँच सौ यूनिट फ्री तक बिजली भी देंगे। युवाओं को पाँच लाख सरकारी नौकरी देंगे। इस समय नौकरी से ज्यादा तो देश की जनता मंदिर मस्जिद को लेकर लड़ रही है। वहीं बीते दिन फिर मुंबई में बीएमसी अधिकारियों की एक टीम पर मुस्लिम युवाओं ने हमला बोल दिया, जो मस्जिद के अवैध हिस्से को गिराने गए थे, जिसके बाद वहां के हालात बेकाबू हो गए। तो ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए इस खास रिपोर्ट में। बीएमसी यानी कि बृहन्मुंबई नगर निगम के अधिकारियों की एक टीम बीते दिन धारावी पहुंची, जहां महबूब ए भुवानी मस्जिद के अवैध हिस्से को गिराया जाना था। लेकिन जैसे ही बीएमसी टीम धारावी की नब्बे फीट रोड पर पहुंची, मुस्लिम समाज समेत बस्ती के लोग इकट्ठे हो गए और टीम को मस्जिद के अवैध हिस्से को गिराने से रोक दिया। दरअसल मुंबई के धारावी इलाके में एक चिट्ठी के सामने आने के बाद से यह बवाल मचा है। बताया जा रहा है कि चिट्ठी में लिखा गया है कि मस्जिद के डेमोलिशन के लिए बीएमसी की टीम पुलिस प्रोटेक्शन के साथ मस्जिद तोड़ने के लिए आने वाली है। इसके लिए आप सभी लोगों से गुजारिश है कि मस्जिद की हिफाजत के लिए ज्यादा से ज्यादा तादाद में जमा हो। इस चिट्ठी के सामने आने के बाद भारी संख्या में लोग धारावी में जमा हो गए। पच्चीस साल पुरानी सुबहानिया मस्जिद को अनाधिकृत बताते हुए बीएमसी द्वारा गिराया जाना है, लेकिन लोग इसका विरोध कर रहे हैं। मुस्लिम समाज के लोग सड़कों पर बैठकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। मुस्लिम समाज के लोगों का कहना है कि यह मस्जिद बहुत पुरानी है, इसलिए इसे नहीं तोड़ा जाना चाहिए। ऐसे में बीएमसी के अधिकारी मस्जिद तोड़ने के लिए पहुंचे तो प्रदर्शनकारी लोगों ने उनकी गाड़ियों पर पथराव किया। हालात संभालने के लिए बड़ी तादाद में पुलिस को तैनात किया गया है। प्रदर्शनकारियों का एक दल पुलिस और बीएमसी से चर्चा करने गया, जिसके बाद बीएमसी ने एक बयान जारी किया और कहा कि मस्जिद के ट्रस्टियों ने बीएमसी से अपील की है कि उन्हें कुछ समय दिया जाए। इस दौरान वे अवैध हिस्से को खुद ही हटा देंगे। हालांकि मुस्लिम पक्ष ने बीएमसी के खिलाफ कोर्ट जाने का फैसला किया है। एक तरफ मस्जिद को लेकर बवाल छिड़ा हुआ है तो दूसरी तरफ तिरुपति मंदिर के प्रसाद में सुअर की चर्बी ने तूल पकड़ रखा है, जिसके बाद धीरेन्द्र शास्त्री ने बीते दिन खुलकर अपनी प्रतिक्रिया दी है और इसे हिंदू धर्म की आस्था के खिलाफ बड़ा षड्यंत्र बताया है। तो ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए इस खास रिपोर्ट में। तिरुपति मंदिर प्रसाद विवाद पर बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र शास्त्री की पहली प्रतिक्रिया सामने आ गई है। उन्होंने इसे सनातनियों के खिलाफ एक षड्यंत्र करार दिया और कहा कि भारत के सनातनियों का धर्म भ्रष्ट करने की पूर्ण रूप से तैयारी की गई है। धीरेन्द्र शास्त्री ने आंध्र प्रदेश सरकार से सख्त से सख्त कानून बनाने और दोषियों को फांसी की सजा देने की मांग की है। उन्होंने कहा कि दक्षिण भारत में तिरुपति बालाजी के प्रसाद में चर्बी घी का लड्डू का प्रसाद वितरण किया गया था। अगर यह जानकारी सत्य है तो यह बहुत बड़ा अपराध है। निश्चित रूप से भारत के सनातनियों के खिलाफ सुनियोजित तरीके से षड्यंत्र किया गया है। इस प्रकार का कृत्य करके भारत के सनातनियों का धर्म भ्रष्ट करने की पूर्ण रूप से तैयारी की गई है। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कि हम तो चाहेंगे कि वहां की सरकार सख्त से सख्त कानून बनाकर दोषियों को फांसी की सजा दे। अगर भगवान के प्रसाद में चर्बी का प्रयोग किया गया या मछली के तेल का प्रयोग किया गया तो इससे बड़ा वर्तमान में भारत में दूसरा कोई दुर्भाग्य नहीं हो सकता। धीरेन्द्र शास्त्री ने आगे कहा कि इस मामले की बारीकियों से जांच होनी चाहिए और मैं सरकार से कहूंगा कि शीघ्र से शीघ्र हिंदुओं के मंदिरों को हिंदू बोर्ड के अधीन कर दें ताकि किसी भी सनातनी की आस्था को ठेस ना पहुंचे। आपको क्या लगता है कि हिंदू धर्म की आस्था के खिलाफ कोई षड्यंत्र रचा जा रहा है? कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और हाँ, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा।